समस्कार कैसे हैं आप लोग दिखिए आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस सीजीटी 2018 इसमें बहुत सारे बात बताने वाले हैं सुरूस लेकर अंतक इसमें कवर क्या हैं जो आपके मन में सवाल चल रहा है कट अप से रिमेडिकल से या फेजकल के समय भी कोई कोई दिखत हुआ था उसके लिए मतलब कि आपके मन में जो भी डाउट है ठीक है जो भी डाउट है उसको हम इसमें दूर करने वाले हैं और आप ही लोगों के द्वारा जो सवाल पुचा गया हैं इसमें क्वेस्टन किया गया है उसका हम जवाब देने वाला हैं अगर आप भी कोई question पुछना चाहते हैं तो इस वीडियो कमेंट बाक्स में कमेंट कर देना हम ठीक दो या तिन दिन के अंदर में वीडियो प्रवाइट कर देंगे ठीक है आपके लिए बहुत महुत और बहुत कर रहा हैं मदद कर सकते हैं ये वीडियो तो हमरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा दाना दोस्तों तो आये देखते हैं क्या है वो सब वीडियो में जो बाते जो आपकी डाट को क्लियर करेगी देखें ये पुछे हैं स्यमुराज कि सर मैं यूपी नकसल से हूँ ठीक है सर मैं यूपी नकसल से हूँ 8.2 नंबर 8.2 नंबर ज़ादा है तो मेरा सेलेक्शन हो जाएगा कि नहीं वीडियो बनाव सब देखें यूपी भी हरका हम कटप बना चुके हैं आप जाकर कि मेरे प्ले लिस्ट में जा करके जाय देख सकते हैं ठीक हैं वहाँ पर आपके विवासा भजपूरी में भी हम बना चुके हैं वीडियो वो तो आपका तो हो ही जाएगा आपका कोई नहीं रोक सकते हैं यह कर रहा है कि असाम ओवी सी मेडिकल फीट हूँ नर्मलेजाइट मार्क मेरा 46.5 और हमारा ओवी सी डिये में कटफ 41.6 यानि कि इनका पांच नंबर नेरे बड़ पांच नंबर सही है तो मेरिट मेरा नेम आएगा आजाएगा दोस्त अगर मेडिकली फीट है तो यह देखें मानप्रित सेंग जी है यह कर रहा है कि ओके सर बहुत अच्छी लगी वीडियो यह आप सर इस्टेट ट्वाइज कटफ पर बनाना वीडियो जल्दी है सर यह हमें एक वीडियो बनाया है जिस पर कि सुरूस लेकर अनलेस तक अनलेसिस किया है और उसमें लगव है कि डीमे के लिए यानि डीटेल मेटकल एक्जामनेसर के लिए एक लाग निकाहीं दहाई सेका आजाब दस लाग दस लाग तेरह लाग कंडियेट को बुलाया गया था भाई आप किस दुनिया की बात कर रहा है नियर्ज टेक्नोजी आप पहले इंफर्मेशन ले लिजिए ठीक है उसके बास देखिए मुकेस डेंगोड़ सर एंप यानिमा अधिपर्दिस रेष्टी कटेगरी से पांस दसमलों दो को नंबर ज्यादा है चाशाचर दसमलों पांच दिन नंबर हो जाएगा दोस्त कोई दिक्कत नहीं है ठीक है आगे बात करें रेतु राजपाल कि बीस हजर लड़ों का रिजेक्शन नहीं आएगा आपका अनुमान गलत है या कोई गलत बता दिया होगा चार्ज पांस हजर लड़ों का रिजेक्शन नहीं दोस्ते ठीक है यह देखिए अरे भाई रेमी में 40,000 का इंड़ेट को होना है और तुम 50,000 बता रहो दिखिए 40,000 का नहीं होना है यहां पे कोई भी नोटिस में नहीं लिखा गया है कि 40,000 होना है और हम आपको बता रहे हैं कि 50,000 इसलिए बता है ना कि जितना का रेमी मिला था ठीक है अरेमी जितना का मिला था उ किसी का किसी का रिजेक्ट होगे किसी का किसी का से तो उससे कट पीट करके 42-43 जर्पी आएंगे ठीक है यह राम आवतार यादो जी है यह करा है कि सर्माहराजस्थान से हो जनरल डिश्टिक अरिया से और भी से कटेग्री से 86 नंबर है कोई चांस है क्या हो जाएगा यार बात करें तो यह सर्वाण कुमार जी है यह करें कलेजा ठंढ़ा हुए ऐसे वीडियो को देख करें उसी वीडियो को देख करके जिसमें हम इलैसे कि बताएं कि एक सीट के इतने बच्चे हैं बहुत भी धन्यबाब सर्वण कुमार जी असाम का बताऊ सब आएंगा ऐसाम क जी चांस हैं ओभी चीज़ा है तो जन्रल से भी रहते तो चांस होता आगे अगर बात करें तो देखिए यह हैं मनुरंजन दुबेजी बात में आपका दम लग रहा हैं भगवान करें ऐसा ही ऐसा ही होगा दोस्तों और अब फिट हैं तो होगा ही कोई दिकत नहीं है प्रितम कुंदू जी यह पूछ रहे हैं कि वेश्ट बंगाल डिष्टिक इवर कटेगरी कटफ 44 चार पच और मेरा इकाउंड उस्मलों पाच एक हैं क्या चांस है रिप्लाई करना जी प्रितम कुंदू जी अप्र बहुत बहुत चांस है सो परसंट जे भी बलो के नाम से नाइस प्रेडिकेशन थैंक्स गोबिंदा सिंग वेश्ट बंगाल को बनाए प्लीज हम बना चुके हैं वेश्ट बंगाल कटफ यह हमको सर्माजी है सर्माज जम्मू से हूं मेरा मार्क से 61 है मेरा नंबर आ सकता है सर जी आ सकता है कोई दिकत नहीं बेश्ट आप लोगों का और लोग का अगर कोई भी दिखा तो तो मेरे इस कमेंट बाक्स में कमेंट करें वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों फिर मिलेंगे आग एक वीडियो में तब तक के लिए जैहन दोस्तों